परिचय। रीता का बगीचा सीता के बगीचे से बड़ा है। कभी सोचा है कि इस तुलना का आधार क्या है? इस तुलना का आधार बगीचे का क्षेत्रफल है, यानी बगीचे में कितनी जगह है। इस पाठ में हम क्षेत्रफल के बारे में विस्तार से जानेंगे। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। क्षेत्रफल को परिभाषित करना। वर्ग गिनकर विभिन्न आकृतियों का क्षेत्रफल ज्ञात करना। आयत का क्षेत्रफल ज्ञात करना। वर्ग का क्षेत्रफल ज्ञात करना। संयुक्त आकृतियों का क्षेत्रफल ज्ञात करना। क्षेत्रफल। भिन्न आकार की दो पेंटिंग लेकर उनकी तुलना करें। दोनों पेंटिंग जितनी जगह लेंगी, वह भिन्न होगी। वो इसलिए क्योंकि दोनों पेंटिंग की लंबाई और चौड़ाई अलग-अलग है। दो आयामी बंद आकृति के अंदर घिरा क्षेत्र उसका क्षेत्रफल कहलाता है। किसी भी ऐसी आकृति का क्षेत्रफल ऐसी ही किसी अन्य आकृति से भिन्न हो सकता है। वर्ग गिनती विधि। आइए अब एक सरल विधि से क्षेत्रफल निकालें। यह वर्ग गिनती विधि कहलाती है। वर्गाकार किए हुए कागज़ पर त्रिभुज बनाएँ। हर वर्ग की एक भुजा एक सेंटीमीटर की है। पहले त्रिभुज में समाये सभी वर्गों की गिनती करें। इनमें हर वर्ग पर ए का चिन्ह लगाएँ। अब उन सभी वर्गों की गिनती करें जिनका आधे से अधिक हिस्सा त्रिभुज में आता है। इन पर बी चिन्ह लगाएँ। अब इन वर्गों की गिनती करें जिनका ठीक आधा हिस्सा त्रिभुज में आता है। इन पर सी का चिन्ह लगाएँ। उन वर्गों की अनदेखी कर दें जिनका आधे से कम हिस्सा त्रिभुज में आता है। त्रिभुज का क्षेत्रफल 19 वर्ग सेंटीमीटर है। आयत का क्षेत्रफल। आइए अब वर्गों की गिनती करके आयत का क्षेत्रफल निकालें।
आयताकार पेंसिल बॉक्स लें। इसे वर्ग बनाए हुए कागज़ पर रखें। पेंसिल बॉक्स की लंबाई 15 सेंटीमीटर है। एक सेंटीमीटर भुजा वाले 15 वर्ग लंबाई के साथ साथ रखें। पेंसिल बॉक्स की चौड़ाई 8 सेंटीमीटर है। एक सेंटीमीटर भुजा के आठ वर्ग चौड़ाई के साथ साथ रखें। अब वर्गाकार कागज़ पर कुल 120 वर्ग रखे गए हैं। इसका अर्थ ये हुआ कि पेंसिल बॉक्स का क्षेत्रफल 120 वर्ग सेंटीमीटर है, यानी 15 सेंटीमीटर गुणा 8 सेंटीमीटर। इससे पता चलता है कि आयत का क्षेत्रफल लंबाई और चौड़ाई को गुणा करके निकाला जाता है, क्योंकि वर्ग ऐसा आयत होता है जिसकी लंबाई और चौड़ाई बराबर होती हैं, इसलिए वर्ग का क्षेत्रफल उसकी एक भुजा को दूसरी भुजा से गुणा करके निकाला जाता है। दीवार का क्षेत्रफल निकालना। अब हम जान चुके हैं कि क्षेत्रफल की गणना कैसे की जाती है, तो इसी पर आधारित एक सवाल हल किया जाए। निधि के कमरे की हर दीवार चार meter ऊँची और तीन meter चौड़ी है। वो एक दीवार को वॉलपेपर से ढांकना चाहती है। वो जानना चाहती है कि इसके लिए उसे कितने वर्ग meter वॉलपेपर की ज़रूरत होगी। उतने क्षेत्रफल के वॉलपेपर की ही ज़रूरत होगी जितना क्षेत्रफल उस दीवार का है जिस पर उसे लगाया जाना है। दीवार का क्षेत्रफल चार meter गुणा तीन meter यानी बारह वर्ग meter है। इसका अर्थ हुआ कि निधि के कमरे की दीवार के लिए बारह वर्ग meter वॉलपेपर चाहिए। क्षेत्रफल निकालना। आइए अब कुछ आगे बढ़ा जाए। मान लीजिए 18 meter का एक वर्गाकार बगीचा है। इसमें हम चारों तरफ़ एक रास्ता बनाना चाहते हैं। रास्ता बनाने के बाद भीतरी बगीचे की भुजा 15 meter होनी चाहिए। अब हमें निकालना है रास्ते का क्षेत्रफल। इसके लिए भीतरी बगीचे का क्षेत्रफल निकालकर उसे बाहरी बगीचे के क्षेत्रफल में से घटा दें। बाहरी बगीचे का क्षेत्रफल है 324 वर्ग meter और भीतरी बगीचे का क्षेत्रफल है 225 वर्ग meter. इसलिए रास्ते का क्षेत्रफल 324 वर्ग meter में से 225 वर्ग meter घटाने पर निकला निन्यानवे वर्ग meter.
संयुक्त आकृति की गणना। अब तक आपको अच्छा खासा अभ्यास हो चुका होगा, तो क्यों ना अब एक ऐसे आकार का क्षेत्रफल निकाला जाए जिसमें एक से अधिक आयत हैं। पहले संयुक्त आकृति को अलग आयत में तोड़ लें। प्रत्येक आयत का क्षेत्रफल निकालें। संयुक्त आकृति का क्षेत्रफल निकालने के लिए सभी आयतों का क्षेत्रफल जोड़ दें। यहाँ हम दी गई संयुक्त आकृति को तीन आयतों में बांट सकते हैं। आयत ए का क्षेत्रफल है 18 वर्ग सेंटीमीटर। आयत बी और सी का क्षेत्रफल समान है, यानी 20 वर्ग सेंटीमीटर। इसलिए संयुक्त आकृति का क्षेत्रफल 18 जमा 20 जमा 20 बराबर अट्ठावन वर्ग सेंटीमीटर है। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। दो आयामी बंद आकृति के अंदर घिरा क्षेत्र उसका क्षेत्रफल कहलाता है। किसी आकार का क्षेत्रफल वर्ग गिनती विधि से निकाला जा सकता है। आयत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणा चौड़ाई होता है। वर्ग का क्षेत्रफल बराबर भुजा गुणा भुजा होता है। संयुक्त आकृति के क्षेत्रफल की गणना उसे अलग-अलग आयतों में बांटने के बाद उनका क्षेत्रफल निकालकर और फिर सारे क्षेत्रफल जोड़कर की जा सकती है।